रेडी होना चाहिए। उसके लिए प्लेटफॉर्म पे पहले एक कपड़ा बिछा लें ताकि आपका जो बर्तन है वो हिले नहीं डो रेडी करते वक्त। तो आप आटा डालेंगे परात में और उसके बाद थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे। बहुत ज़्यादा पानी आपने एक साथ नहीं ऐड करना है, अदरवाइज़ आटा बहुत बहुत ज़्यादा गीला हो जाएगा और चपाती बिल्कुल भी अच्छी नहीं बनेगी। चपाती बहुत ही अच्छी बने उसके लिए हमें बहुत ही सॉफ्ट डो रेडी करना है। तो उसके लिए थोड़ा थोड़ा पानी डालते जाएँगे और सारा आटा इकट्ठा करते जाएँगे। जब परात में बिल्कुल भी सूखा आटा नहीं रहेगा और पूरा आटा एक साथ बाइंड हो जाएगा तब हम इसे गूंदना शुरू करेंगे। इसके लिए हमें थोड़ा ज़ोर लगाना पड़ेगा, थोड़ा थोड़ा पानी भी साथ में ले सकते हैं। अपने हाथ गीले करते हुए इसको अच्छे से गूंथें। इसे गूंदने के लिए आपको 10 से 15 मिनट लगाने की ज़रूरत नहीं है, जस्ट 4 या 5 मिनट ही आप इसे गूंदेंगे तो बहुत ही अच्छा आटा रेडी हो जाएगा। लेकिन आपको इसको रेस्टिंग टाइम भी देना पड़ेगा। 4 या 5 मिनट गूंद लेने के बाद इसको कवर करके आप साइड रख दें एटलीस्ट 10 मिनट के लिए। और अब 10 मिनट हो चुके हैं और 10 मिनट के बाद आप देखेंगे कि पहले के आटे गूंदने में और अभी गूंदने में कितना डिफरेंस आ गया हुआ है। आटा बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट हो गया है। इस आटे से बनाई हुई चपातियाँ आपकी बहुत अच्छी बनेंगी। हर एक चपाती आपको फूलती हुई नजर आएगी। अगर आपके पास टाइम है तो 10 से 15 मिनट आप इसको और रेस्ट दे सकते हैं, नहीं तो इमीडिएटली भी चपातियाँ बनाना शुरू कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले तवा चढ़ा लेते हैं, गर्म करते हैं तवे को और उसके बाद चपाती बेलना शुरू करते हैं। आटे का बॉल आप कितना लेंगे वो डिपेंड करता है कि आप किस तरह की चपाती खाते हैं, बहुत छोटी खाते हैं या बड़ी खाते हैं। तो नॉर्मल जैसे भी आप खाते हैं वैसा ही बॉल आप अपने लिए ले सकते हैं और उसके बाद उसे रोल करेंगे हम। अगर आप फर्स्ट टाइम चपाती बना रहे हैं तो हो सकता है कि आपकी शेप रोल ना आए, डिफरेंट डिफरेंट शेप्स आपको देखने को मिलेंगी, लेकिन कोई बात नहीं, practice makes a man perfect. तो आप प्रैक्टिस करते रहेंगे डेली। यही काम जो आज आपको बहुत मुश्किल लगता है बहुत ही ईजी लगने लगेगा और आप भी बहुत गोल और बहुत अच्छी चपातियाँ बनाना शुरू कर देंगे। तवा गर्म हो जाए तो चपाती को उस पर डालेंगे और हल्का वाइट होने लगे एक साइड से तो उसे पलट देंगे और दूसरी साइड पर जब हल्के ब्राउन डॉट्स आने लगे तो ये टाइम होता है सीधा फ्लेम के ऊपर लेके जाने का। तो सीधा फ्लेम पे रखेंगे हम चपाती को और देखते ही देखते आपकी चपाती फूलने लगेगी। दोनों तरफ से अच्छे से सेक लेने के बाद उसे उतार लेंगे।
High or this high, you feel like kryptonite. Sparks fly like dynamite, reflecting in your light, beaming bright. You know I'm so much stronger.